नमस्कार and welcome back मैं मुकैस बाकर और हम पढ़ रहे थे समाकलन गनीद तो integral calculus है उसमें last class में हमने double integral पढ़ा था double integral है उसके कपी सारी questions भी किये और एक दो questions ऐसे थे जिनमें मैंने आपको gamma function के बारे में बताया था अब gamma function क्या होता है और जो gamma function था उसके questions मैंने आपको हल नहीं करवाई है उसकी वज़े यह है कि जो double integral है उससे पहले की personality है बीटा और gamma फलन यानि की beta and gamma functions तो उनसे related की gamma function है नाम आ गया या फिर उनसे related question आ गया तो कैसे हैल करते हैं वह हम आज क्लास में उसका अध्यान करेंगे तो आईए देखिते हैं अब देखो गामा function क्या होता है जैसे एक तो इस बात का दियान रखना है कि gamma function होता है इसको इस चिन से निरुपित करते हैं यह जो चिन है वो gamma function को निरुपित करता है अब gamma function का question कैसे आएगा कि मैंने लिख दिया जैसे यह एंड चीक है तो यहां पर इसका solution होता है n-1 या फिर इससे भी करते हैं और यह भी होता है अब दो कैसे कि मैंने लिखा चार यह गमा चार तो इसमें क्या करना आपको कि सबसे पहले फेक्टोरियल लगों पर तीन तो इसको में क्या लिखूंगा 3 इंटू 2 इंटू 1 इंटू फेक्टोरियल 1 अब यह इस कमा हो जाएगा इस तरह से आपको गमा फंक्शन है उसको हर करना है अब बाइद वे कई बार अपने आजाता है बटा में क्यूशन के जैसे कि मेरे पास में यह आगया कि मालोग तीन बटा दो और यह आगे इसमें क्या रूल होता है कि पहले एन ठीक है जोट एन माइनस वन तो लिखते ही है या फिर ए उसी के अकोर्डिंग जैसे मैं क्या लिखूंगा इन माइनस वन टरितुरीयल तो तीन बटा दो माइनस दो मैनस वन च्या होता है एक बटा दो टूल हम लिखते है कि इनका यह यहींकर अगया यह आगे ऐन मयनस धो तो आ गे यहीं बटा दो नोट ही आता आपके उत इसका मान होता है पाई जो कि जब हम बीटा और गमा फंक्शन घुल करेंगे तब आप इसका मान आप जान जाओगे किस्ते से मान निकालते हैं तो अब मुक्यतिया आपको बस यह ध्यान लगना है जो भी फंक्शन आते हैं गमा फंक्शन आ गया जैसे कि यह छे आ गया आठ आ गया दस आ गया नो आ गया जो भी सिंख्या हो और यह गमा फंक्शन की रूप में आजाती है तो हमें फिक्टोरियल की रूप में पहले चेंज कर देना है यानि की फिक्टोरियल एन मान निकालने किस से होते हैं जिसमें की कोर में दे दिया जाता है तो ने को पूर्मुलिस होते हैं हमें की इसन को qi Lane करना है तो ठीक इससे मुक्हِ Breakfast आप इससे पर किस तर से आप या जाता है यह मैंने आपको बता दिया अब कई बार की ओता है mattress कुछ प्रिक्नोमेट्री के फलन दे दिये जाते हैं तो उस स्थिति में उनके फॉर्मुलों के कोर्डिंग ही कुशन हलोगा ऐसे नहीं कि आप बस मन्द चाहिए इसमें यह लगा रहे हैं एक उतार विटा फलन और गमा फलन दो होते हैं उन दोनों के बीच में समंध विटा हम एक्साइज है एकसाइज को रहें तकि 영 को हल करेंगे ताकि अपने आराम से समझ में जाए तो यह जो अपना है डिदाबल-ॉंट्रिग्ल में ःसमार करना है जिसमें हम है लिमिट्पंच हमेंटी fracture होगी और ऑ दी-क्स और निक साब आक इसक्तता यह हम बिटा और गमा फॉलन ले रहे हैं जो क्यूसन है उनके हल थोड़े से इसी हो जाए ठीक है तो आईए क्यूसन करते हैं अब जैसे कि हमारे पास में यह उना गया है साइन धिटाव डिटा डिटाव और से वाड़ीर जिरू से ए भोश छिटाव ठीक है तो अब इस इस सथी में जा करना है अपने को सबसे पहले तो जा कि सम्गेच कर रहा है डि-अर की सम्गेच करना रहा है क्यों कि जो ją का दूश्माकल मैं हमने पर्ते किसन में यही पड़ा है कि जो लास्ट वोला जिसके समख्ल करने करी कुद आए-अ क्चिन गरते हैं यह इंट्रीकल से नथन से यह दिर से यह लाश्ट वड़ा होता है और इसका स्माकलन किया जाता है इसके सपेट्स ठीक है तो मैं इसको क्या लिखूंगा कि यहां पर मैंने लिख दिया जिरो से पई बाई टू और यह हो जाएगा आपके ब्रेकिट में इसको बंद कर दो तो यह हो जाएगा जिरो से ए पो से पाई बाई टू और इसमें है जिरो से एको सिटा और सैंटिटा डियार यानि कि हमें यहां पे डियार के सपेक्स इसका समाकलन करना है तो डियार के सपेक्स इसका समाकलन क्या होगा हमें सैंटिटा से कोई लेना देना नहीं है सैंटिटा यहां पर पढ़ा है तो इसको तो मैं इसको क्या लिकूंगा जीरो से पाई बाई टू और यह हो जाएगा आपके क्या सायन तिटा डोट आर स्कॉएर अपॉंट टू और लिमिट होगी जीरो से ए पॉस थिटा एंड टिट थिटा पता है किसे वाद यहाँ पर जो सायन तिटा था उसको मैंने सबाइद से माँलिया और फिर इसको भारक दिया तो हमें और का isRistling से समाकिलन करना और हम एकस की पावर-N के अकोडिंग TW ौट को क्या होता मैं साबुए अब है इसमेरआइ तो अप्दिमिटिंग यहां पर लिमिट वाइन जऄ ए एक merged चिटा पर रख़नी है आर की जगे ऐसे नहीं कि आप यहां पर थिटा की जगे रखने हैं लग जाओ यहां पर यह हमने आर की साफट श्मागलन किया है तो मान भी हमें आर की जगें ही रखना है तो यह हो जाएगा आपके 0 से 5 x 2 sin theta है या फिर आप यहां पर ऐसा भी कर सकते होगी साइन theta अपोन तू है उसको बार कर दो और र के जगे में माल रखना है तो आर के जरी में यह रख दिया है फोस सटवर माइंस जीरो और यह हो गया डिवभ you कोई अभी तक मैंने केवल अपर लिमिट का मान रखा है और अपर लिमिट मानस से लोवर लिमिट किया है ठीक है इतना अब देखो यहां से हो जाएगा 0 से 5 by 2 और यहां पर मान रखेंगे तो मैं इसको क्या लिखूंगा ए पोस्ट टा डोड साइन थिटा अपोन तू और यह हो जाएगा दी थिटा ठीक है अब हमारे पास में यह है ए पोस्ट टा डोड साइन थिटा अपोन तू और समखलन करना है हमें 0 से 5 by 2 के बीच में हां तो अरे स्वर्या यहां पर देशिकार स्कॉर ने तो यह भी स्कॉर कर दियो इस यह हो जाएगा आपके ए पोस्ट स्कॉर पर एस्कॉर पोस्ट स्कॉर तो यहां से हम है एस्कॉर अपोन टू को बार ले लिया तो यहां से क्या हो जाएगा जिरो से पाइब बाई टू और पोस्ट स्कॉर तो यहां पर आप जो हम गामा और बीटा फ्रम पड़ते हैं उन्हें एक सुत्र होता है उन्हें आपके बता देता हूं जुत्र यह होता है कि जीरो से पाइब टू है तो जीरो से पाइब टू साइन की पावर एम ठिटा डोर या तो साइन की पावर लेना चाहते है तो साइन की पावर ले लो और यह पोस्ट की पावर है तो पोस्ट की पावर भी आरे वह तो हम यह तो जानती हैं कि इसमें उपर नीचे कुछ भी सहकते हैं आगे पीछे यानि कि जदी इसकी paramilative 2 उसकी portal Briland wird को आगे पेथे लिगने से कोई मतलब तो है नहीं अध्यकर पहले ये वाण लिख दो चाहिए बाद में वह लालब दो यह की बात है तो यह जो है वहता है गामा गामा को हमेशा इसी चिन से निरूपित करते हैं इस चिन का ध्यान रखना कि यह जो चिन है वो किस तरह से लिखते हैं तो यहाँ पे होता है आपके आपके यह जो गामा का चिन है इसका विशेस दियान अगना कि गामा एम प्लस वन अपॉन टू और उदर है गामा एन प्लस वन अपॉन टू नीचे है वो हता है टू गामा एम प्लस एन प्लस 2 अपॉन 2 ये अपने सुत्र होता है कि 2 जैसे ये उपर लिखा हमने गामा एंप्लस 1 अपॉन 2 प्लस गामा एंप्लस 1 अपॉन 2 इसमें है ये होता है आपके M plus n plus 2 upon 2 इस तरह से आपको यह सुतर है वो लिखना है चीक है? अब इस सुतर का दित्या ही यहां पर करना है इसको पोस्टैक में लिखना चाह FPS तो पोस्टैक में लिखना है यहां पर निरुपन करना है तो यह तो ची spouse बहुत दोनों सेम चीज यह वाला और यह वाला दोनों सेम यह तो यहां पर मैं यह मान रख सकता हूँ तो मान रखूंगा तो मैं क्या लिख मुआ इसको A square upon 2 M plus 1 upon 2 तो M, M यहां पर क्या है गहात गहात को यहां पर आपको M मानना यहां पर जैसे कि वो सुतर यहां पर यह है sin की power M और यह है तो आप इसको मान लो तो इसको मैं क्या लिखूंगा गामा M है तो यह M इसको 1 plus 1 2 upon 2 1 हो जाएगा या फिर इस सेकंड वाला हो जाएगा आपके N plus 1 तो 3 बटा 2 upon 2 गमा यह हो जाएगा 2 रेक 3 तो 5 बटा 2 चीक है यह आपके इस तरह से इनको निरुपन करना है अब आगे हम क्या लिखेंगे भाई A square upon 2 यह हो जाएगा 3 बटा 2 तो गमा 3 बटा 2 कमान क्या होगा मैंने आपको बताया था एक बटा 2 एक माइनस करेंगे इसमेस और फिरे जो क्या आएगा वापिस नमा एक बटा 2 तो उसको में क्या लिख सकता हूँ रूट पाई अपों यह क्या हो जाएगा डोट डोट तीन बटा 2 दोट एक बटा तो दो यानि पास बटा 2 है उसमें से पहले एक माइनस करूँगा फिरे फिर एक और माइनस होगा तो यह भी रूट पाई इससे यह कैंसल हो गया इससे यह कैंसल हो गया तो यह कितना आगया एस्क्वाइर अपोन यह हो जाएगा आपके दो उपर से ले गए तो दो से दो कैंसल एस्क्वाइर अपोन 6 चीक है इस तरह से आपको क्यूसनों को हल करना है तो इसकी यह आंशुरा आगे अब है समझ गया होंगे किस से से क्यूशन को हल करना है यानि कि पहले इस सुत्र का आपको जहन रखना है जब यह सुत्र कब लगना है जब आपको साइन और पोस है उनकी गाते M और N में दी गई है और समाकलन भीरों से पाइबाई तू दिया हो गया है तब आपको यह सुत्र यूज में लेना है और इस क्यूशन को हल करना है तो इनके जो गामा के मान निकालना आपको आ गए होंगे गामा के मान कैसे निकालते हैं कि यहां पर देखो मैंने जो टारेक्ट लिखा है इसका मतलब धानते हो ना आप कि यहां पे तीन ब तो उसको मैं क्या लिखता हूँ इसमें भी यह सही किया कि पास बटा दो था उसमें से से एक मानस किया और फिर यह रूट पाई आ गए इस तरह से आपको यह क्यूस्णों को अल करना आप देखो आपके नेक्स्ट क्यूस्ण जैसे कि नूर जो अपने धूरी निर्देसंगों से रिलिटेड़ तो उसको क्ये से एल करेंगे तो देखो यह है हमारे पास निर्देसंगों को धूरी निर्देसंगों में परिवर्टित कर मान ज्यात कीजिए जिसमें 0 से ए और y से ए x dx dy अपोन x square प्रेस से y square यह क्यूस्ट है तो अब इस क्यूस्ट कैसे हैं करेंगे तो देखो कि यहाँ पर यहां पर लिमिट्स सब्सक्राइब जाए तो जब हम मतलब कर देखिए तो जो पुर्दाइं लिमिट्स है और विमिट्स बात करेंगे बात में है तो यहां पर है सबसे पहले है जीरो से य से तो यह जो लिमिट्स है किसके साफेक्स है य के साफेक्स समाकल करें तब है तो य ब्राबर लोगर लिमिट्ट क्या है एक तो है जो कि आपके य के साफेक्स माकल करेंगे तब सेकेंड वाड़ी होगी जब हम एक्स के साफेक्स माकल करें तब तो एक तो य ब्राबर हो जाएगी य य एंड अपर लिमिट्ट क्या है य एक्वल टू ए है शेकेंड वाड़ी एक्स वरबर एक दिरू एड आपकर लिमिट्ट है एक्स वरबर ए चीक है तो इनकी अकोडिंग हम चित्र बनाते हैं पर ले लिए निल्वाँ लिए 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 यह उग्याट चीक्री आपकर अगलनीक्स सब्सेंप्स पहले बात करें हम एक्स ब्राबर ए और वाई ब्राबर तो मैं को ये लिख सकता हूँ एक्स ब्राबर वाई दोनों में यह मान तो एक तो हमारे पास नहीं अब या या पर यह यह यहाद पर मुल्गिन यहां पर यह जीरो हो जाएगा जीरो तो जो यह मान है जहां पर हम निकाल रहे हैं तो यहां से आप कि यह ले लिए मैंने कोई नाम दे दिया इसको या फिर यह यह ले यह यह से यह उसकता है और अधर है तो यह इस ट्राइब का में चित्र प्राप्ट होगा तो अब हमें क्या करना है इसी केस आपक्ष निकालनी है लिमिट्स क्या होगे इनकी लिमिट्स क्या है यानि कि जो हमने यह तो अपनी जो क्यूशन में दी गई है उसकी अकोडिंग लिमिट्स से अब हमें इस ट्रीक अकोडिंग की लिमिट्स बता रहे है तो लिमिट्स क्या होगी एक तो हो जाईए आपके लिमिट्स यहां पर नाम नहीं देरा एक तो एकस ब्राबर 0 है तो हमारे पास में यह रिने वाली एकस ब्राबर A क्या पे 0 एता यह रिने वाली y वाली यदी ब्राबर एक तो होग जाएगे आपके 0 e को जाएगे y ब्राबर कौन से लिमिट होदा एगी x यह हमारे पास में new limits रोगई आप उनकी अक्वोडिंग हमें क्या करना है लिमिट्स कमाड रखना है लिमिट्स कमाड क्या रहेगा बहूं तो नो समागने निक्टो एक्स अपन एक्स्वेर प्लस-दीएक्सवेयर, इस्वेर प्लस कि हो जाएगी जिरो से तो अब है इनका क्या करेंगे हम स्माखल लग कैसे करेंगे तो यह हो गया 0 से ए और 0 से एक्स इसकी लिमिट है एक्स अपॉन एक्स स्कार प्लस वाई स्क्वाई इसका स्माखल करना किसके सब एक्स वाइट कैश्य सबक्राइब करना है तो इसको ब्रेकट में लिख दो जिरो से एक्स और यह हो जाएगा आपके एक्स अपॉर्ण आएकस स्कुरायर प्लैस्वाय स्कुराइब त्यू वाई रियो हो जाएगा प्ये एक्स तो 0 से A और यह हो जाएगा आपके इसका स्माखिन परोगी क्या हो जाएगा 10 inverse आपको ने एक्स करके देख लिए और यह हो जाएगी लिमेट 0 से X और यह हो गया BX अब हमें क्या करना है Y की जगे इसका मान रखना है Y की जगे मान क्या है अपर लिमिट मैनस लोवर लिमिट अपर लिमिट क्या है यहाँ पर X X ही है X रखो यह हो जाएगा 0 से A और यह हो गया 10 inverse Y के जरी क्या है रखना है X रखना है तो X अपन X माइनस जाएगा 0 हो जाएगा उल्डेधी तो यह हो गया 0 इसके शाप X कर रहे हैं हमसे मातलग X के साप X ठीके तो 10 inverse से X अपन X इसको मैं 1 लिख सकता हूँ 0 से A यह हो जाएगा आपके 10 inverse 1 10 inverse 1 क्या होता है यह है यह है D X यह 0 से A और यह हो गया 5 by 4 D X क्लिए रहता है अब हमें स्मार्टिंग के साप X करना है X के साप X करना है 5 by 4 को मैं बाहर लेनू तो 5 by 4 और यह 0 से A और हो जाएगा D X 5 by 4 आप इसका X हो जाएगा X समार्टिंग होने के बाद में upper limit मैनस lower limit upper limit हमारे पास में क्या दिवी है A दिवी है तो upper limit को मैंने रखा A इस तरह से equation खलो गए तो बाकी के जो दूरी निर्देशांग को वाले क्यूशन है उनको भी आपको इसी तरह से करना है बस एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जो दूरी निर्देशांग है उनका जब हम हल करते हैं उन क्यूशनों को जब हल करते हैं तो उनमें कि जैसे ही हम उनके माणों को चेन्ज करते हैं तो उनकी जो लिंट्स होती है इसमें हमने थोड़े से वेंजुकों की मान को चेंज गया कि यहां से हमें इसका मान निकालना है तो वहां से हमने इसकी लिमिट से उसको चेंज कर दिया था तो ठीक उसी प्रकार से आपको यदी निर्देशां को वाले क्यूशन दिये वे होते हैं तो उन निर्देशां को मे जो क curse होता है इस mention के according आपको बदल देशन अब करको तो इन क्या था ती प्रिप्यूरों की तो इन क्यों है जो ये है बूरी निर्देशाग को यहां से यह बिंदू दिया गया है इन दोनों बिंदू के मद्धिया में इनका स्माक्लान ग्याद करना है तो वो कैसे निकालते हैं उसके बारे में एक कुछन तो हमने कर लिया बागी के यह दी को डिपिकल्ट कुछन होगा तो कुछन हम अगली next class में करेंगे लेकिन यह जो क्यूशन है यह मैं कैसे कर रहा हूँ अब है बहुत सारे से इस क्यूशन को देख रहें हैं लेकिन इनको पता नहीं चलता ऑए कि यह लिमिट से आई , बाई से बाइस फ़िसते जो न्यूयों लिमिट वाड़ा क्या चक्र है तो न्यूयों लिमिट वह उतीए वैसे आपने एक अग्सा बारा में जो स्मार्टलन के अनुपरियोग थे उनमें काफिर सारी कुशन की थी और उनमें आपने ये देखा होगा कि किस तरह से जो लिमिट्स से वो बदल जाती है उस कुशन को चेंज करने के अपोर्डिंग तो इनमें भी वे साही करना है कि जैसे ही जो देख्ट लास में यदि उन्में सें जो डबल इंट्रीगल है उनमें एक्रिकी साधर उसके्पके ऊसे थे किनडर पार्ट यो शुक्ते और टेस्ट जो डबल इंट्रीगल की सेकिंड वाली में से तो दो चार क्यूशन है पांच क्यूशन है लास्ट से पांच है छे क्यूशन होंगे तो उनमें यदि और को